Hello friends, welcome to Chatore delicious food. छुट्टी जब आती है तो हम सभी को लगता है कि कुछ नया यमी ब्रेकफास्ट मिले और इस रेसिपी के लिए हमको ज़्यादा इंग्रेडिएंट की भी ज़रूरत नहीं है। इसके जो इंग्रेडिएंट हैं वो आसानी से हमारे घर पर मिल जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं crispy Bread roll, जो कि बहुत ही आसान तरीके से बनेंगे। तो चलिए आज की रेसिपी हम स्टार्ट करते हैं। उसके लिए हमको इंग्रेडिएंट चाहिए। छः ब्रेड स्लाइस हमने यहाँ पर लिए है। हमने यहाँ पर वाइट ब्रेड लिए है, आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं, लेकिन ब्रेड हमको एकदम फ्रेश चाहिए। और इसके जो साइड के एजेस हैं वो सबसे पहले हम इनको काट के अलग कर देंगे और जो ब्रेड की साइड्स हैं उनको हम मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। हमको इनको वेस्ट फेंकना नहीं है, ये इस्तेमाल में आ जाएंगे। इनके हम ब्रेड क्रम्स बनाएंगे और ब्रेड क्रम्स हमारी जो रेसिपी में भी काम में आएंगे। तो देखिए सारे हमने ये कट करके रख लिए हैं और ये ब्रेड क्रम्स हैं, हमने मिक्सर जार में डाल के इनको हम एक फ़ाइन पाउडर बना के तैयार करेंगे। और देखिए ब्रेड क्रम्स बन के तैयार हो चुके हैं। अब हम लेंगे यहाँ पर एक बॉयल आलू। उबले हुए आलू को हम ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर लेंगे और इस तरह से हमारा ये आलू तैयार हो चुका है। अब हम यहाँ पर सब्जियाँ लेंगे। सब्जियाँ हमने यहाँ पे प्याज, शिमला मिर्च, गाजर, टमाटर, हरी मिर्च और हरा धनिया लिया है। आप आपकी चॉइस के अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं, आपको जो भी सब्ज़ी पसंद है। तो यहाँ पर मैंने एक चौथाई कप सारी सब्जियाँ ली हैं और एक दो मिर्ची ली है हरी यहाँ पर। तो अभी यहाँ पर एक चौथाई कप हम टमाटर डालेंगे, हरी मिर्च दो कटी हुई, प्याज बारीक कटी हुई और एक छोटी शिमला मिर्च डाली है यहाँ पर और गाजर। ये सभी सब्जियाँ हम इसके अंदर डाल देंगे और ये दो टेबल स्पून हरा धनिया पत्ती। अब हम यहाँ पर मसाले ऐड करेंगे। मसाले में सबसे पहले हम यहाँ पर आधे चम्मच नमक डालेंगे और अब यहाँ पर काली मिर्च पाउडर डालेंगे आधी चम्मच। और अब हम इसमें डालेंगे आधी चम्मच गरम मसाला और एक चौथाई चम्मच यहाँ पर हम ज़ीरा पाउडर डालेंगे। और यहाँ पर दो टेबल स्पून मैंने यहाँ पर दही लिया है। एकदम गाढ़ा दही हमको इस्तेमाल करना है, पानी वाला दही इस्तेमाल नहीं करना है। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच चाट मसाला, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और अब हम सारी सब्जियों को, सारी veggies को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। देखिए सारी अच्छे से मिक्स हो चुकी है और स्टफिंग हमारी रेडी हो चुकी है। अब हम चलते हैं स्लरी की तरफ। स्लरी बनाने के लिए हमने यहाँ दो चम्मच मैदा लिया है और इसमें ज़रूरत के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर पानी डालेंगे और पानी डाल के हमको इस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए। और ये स्लरी हमारी बनके तैयार हो चुकी। अब हम एक बड़ा सा बर्तन लेंगे, उसमें पानी डालेंगे और जो ब्रेड हमने कट करके रखी थी उसको इसके अंदर एक बार डिप करेंगे और इसका पानी निचोड़ेंगे। हल्के हाथों से, बिल्कुल प्रेशर नहीं डालेंगे ज़्यादा।
और अब इसमें हम स्टफिंग भरेंगे, थोड़ा सा पार्ट लेंगे स्टफिंग का और इस तरह से हम इसको अंदर से दबा देंगे। ध्यान रहे जो स्टफिंग है वो हमारी बाहर ना निकले और अच्छी तरह से हमको इसको रैप करना है। अगर आपका ये ब्रेड का थोड़ा सा भी कहीं से अगर टूटता है तो आप एक ब्रेड का टुकड़ा लीजिए, उसको पानी में गीला करके और आप उसको चिपका सकते हैं उससे। तो हमारा ये रेडी हो चुका है। अब हम इसको स्लरी में डिप करेंगे और ब्रेड क्रम्स में इसको कोट करेंगे। ब्रेड क्रम्स को इस तरह से कोट करेंगे जिससे कि अच्छी तरह से वो कोट हो जाए। देखिए कोट होने के बाद Bread rolls कितने अच्छे दिख रहे हैं, कितने सुंदर दिख रहे हैं। बस इसी प्रोसेस से हम सभी Bread rolls बना के तैयार कर लेंगे। और देखिए सारे Bread rolls हमारे बन के तैयार हो चुके हैं। अब हम इनको फ्राई करने की तरफ चलते हैं। आप चाहें तो शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई रख दी है और कढ़ाई में यहाँ पर तेल डाल दिया है। और अब इसको हम देखेंगे अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम एक एक करके हमारे जो रोल्स हैं वो डालेंगे। हमको हाई फ्लेम पर ही सारे रोल्स को फ्राई करना है। ध्यान रखें, ये एक इम्पोर्टेंट टिप है कि हमको हाई फ्लेम पर ही सारे रोल्स को फ्राई करना है। अगर हम धीमी आंच पर फ्राई करेंगे तो हमारे जो रोल्स हैं वो फट जाएंगे। आप देख सकते हैं कि हमारे जो वेज रोल्स हैं एकदम से ब्राउन होने लगे हैं और हल्के हल्के फ्राई हो गए हैं ये। बस हमको इसी तरह से पलटना है, बार बार पलट पलट के इनको हमको पकाना है। और देखिए वेज रोल हमारा बन के तैयार हो चुका है और अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। और अभी जो बाकी के रोल्स जो हमारे बचे हैं वो भी हम इसी कढ़ाई में डाल देते हैं। देखिए ये भी फ्राई हो चुके हैं। बस इसी तरह हम सारे हमारे जो रोल्स हैं वो फ्राई कर लेंगे। और देखिए सारे फ्राई हो चुके हैं। और देखिए फ्रेंड्स कितने यमी और कितने टेस्टी हमारे ये Bread rolls दिख रहे हैं। और एक तोड़ के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए बाहर से एकदम crispy और अंदर से एकदम सॉफ्ट बने हैं। आप इसका crispy देखिए, देखिए क्रिस कितने crispy बने हैं। तो फ्रेंड्स इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फैमिली और फ्रेंड्स में भी इसको शेयर कीजिएगा। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन बटन को भी प्रेस करें जिससे मैं नई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Thank you so much for watching my channel.